निदिया में तोसे मिली ना, अरे निदिया में तोसे मिली ना, अखिया खुलते कुल टूट के बिखर जाला। अरे करेजा खाली हम ही तोहार दीवाना थोड़ो हई, तोरे घरवा के बहरवा से जब जब निकली ना सरवा हमरे साइकिलियों के चेनवा उतर जाला। हमारा सपना यही था कि इंडस्ट्री में आना है, चाहे कैसे भी कर। सब लोग जानते हैं कि वो बिहार साइड से हैं। हम जात होगा कि फलाने तोहर लइकवा का करत है। अरे गाड़ी में गाड़ी होके त राजधानी जैसन, आ बिहारी होखला के का फायदा जब खून बहे ना पानी जैसन। अरे हमार कहनिए सब करे कहनिया से अलग बा हो, हमके पसंद है हमार पाली दुबे, लेकिन हमरे माई के पतो चाही काजल राघवानी। तो टिकटॉक था तो रात भर में तीस शायरी लिखते थे, दिन भर में सब डाल के खत्म।
कलाकार, युवा कलाकार हमारे साथ बैठे हैं और इनको आप लोग देख रहे होंगे तो किसी जान पहचान के मोहताज नहीं है, क्योंकि ये जाना पहचाना चेहरा है, हर युवाओं की धड़कन है समझ लीजिए, क्योंकि इन्होंने एक अलग पहचान बनाई है इसी गायकी क्षेत्र में, इसी संगीत के क्षेत्र में, और ये अलग एकदम, ये एक अलग ही पहचान है इनकी। और इनका हमको लगता है कि पहला इंटरव्यू मैं ही कर रहा हूँ। तो सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जय हो, नमस्ते, प्रणाम। Soul up Hindi के सभी दर्शकों का भाई ankit agrawal के नमस्ते प्रणाम। आवाज़ देखत ही जा भैया के साथ का का होता।
अच्छा सर ये बताइए कि आप तुरंत मतलब अभी फिर तुरंत शायरी बना दिए, ये ये कैसे करते हैं, कब से शुरुआत किया इसकी?
ये जब हमारा टिकटॉक था तब से।
अच्छा, मतलब शुरुआत कर दिए। कभी बचपन में क्या मतलब अ, क्या सपने थे आपके? जैसे कोई सपना होता है ना कि हमें पढ़ना लिखना, हमें ये करना है वो करना है, लेकिन आपके क्या सपने थे?
हमारा सपना यही था कि इंडस्ट्री में आना है, चाहे कैसे भी करके आना है, कुछ अलग अपने टैलेंट से या जैसे भी करके, लेकिन इंडस्ट्री में आना है।
लोग जाते हैं ना एल्बम वगैरह करते हैं, तो आपने कैसे शुरुआत की?
नहीं, हमारा हमारे घर का सपोर्ट रहा है और अपने हमारे जो साथ में भाई लोग हैं सबका तो सपोर्ट रहा है अपना लगातार, मतलब उतना भी दिक्कत नहीं था, अपना फ़ोन था, कैमरा था, चल रहा था सब कुछ।
उसी, उसी बीच से आप कैमरे अपने अलग फ़ोन से और अलग पहचान इन्होंने बना लिया है। आज बड़े-बड़े कलाकारों के साथ इनको आप लोग देखते होंगे कई सारे एल्बम, और सबसे ज़्यादा तो आपका जो शॉर्ट है वही शॉर्ट बहुत ज़्यादा, और जो आपके गाने हैं मिलियन में दो मिलियन, चार मिलियन, छः मिलियन, ऐसे ऐसे गाने आपके चलते हैं, और वो शायरी जो लोग पसंद करते हैं। हम चाहेंगे कि एक शायरी से शुरुआत हो।
आ, अभी फ़िलहाल में भाई लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया है। अभी मेरा जो बजरिया में गाना है वो 40 मिलियन क्रॉस किया है और बना ए राजा बनारस घुमा दा 15 मिलियन, जिसके म्यूजिक के हमारे एडीआर भैया, जिसके राइटर हैं हमारे शिवम भाई, बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। अभी बहुत सारे अच्छे अच्छे गाने आ भी रहे हैं। उसमें एक शायरी था कि निदिया में तोसे मिली ना, अरे निदिया में तोसे मिली ना, अखिया खुलते कुल टूट के बिखर जाला। अरे करेजा खाली हम ही तोहार दीवाना थोड़ो हई, तोरे घरवा के बहरवा से जब जब निकली ना सरवा हमरे साइकिलियों के चेनवा उतर जाला।
वाह वाह वाह, ये, ये गीत, गीत में जो इनका गान, वो जो शायरी है वो काफ़ी पॉपुलर हुई है, और उसके हम, मुझे लगता है कि बहुत सारी रील्स भी बने हैं उस पर।
बहुत सारे, बहुत सारे, उसमें लगभग डेढ़ दो लाख रील्स बने थे।
देखिए ये रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड इन्होंने कायम किया है, लेकिन बहुत लोग नहीं जानते होंगे कि ये गाजीपुर ज़िले से बिलोंग करते हैं, आज ये खुलासा हो रहा है, समझ लीजिए।
नहीं, सब लोग जानते हैं कि वो बिहार साइड से हैं हम। हाँ।
बिहार साइड से हैं, लेकिन ये उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले से हैं और गाजीपुर वही ज़िला जिसे वीरों की धरती, शहीदों की धरती कहा जाता है और वहीं से ये कलाकार हैं। और आज मैं यहाँ पर इनके साथ बैठकर इंटरव्यू कर रहा हूँ तो आज समझ जाइए कि कितना मुझे गर्व महसूस हो रहा है कि वहाँ से वीर ही नहीं पैदा होता, वहाँ से कलाकार भी, दिग्गज कलाकार ही पैदा होते हैं, जैसे कि दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ, जो आप सांसद भी बन गए हैं, है ना भैया?
हम्म, एकदम एकदम। यूपी में कलाकारों की कमी नहीं है, बस लोग सपोर्ट करें, सब लोग आगे बढ़ें। बस जो भी लोग मतलब आगे बढ़ रहे हैं उनका मतलब हमसे जो छोटा है हम उनका सपोर्ट करें, सब लोग आगे बढ़ेंगे।
अच्छा, अ, ankit agrawal जी, आप अ, जैसे बोल रहे हैं कि हमारे घर परिवार से सपोर्ट रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं जब गांव से आपने शुरुआत जब किए होंगे, जब मोबाइल से और शायरी जब बोल रहे होंगे, तो जो गांव वाले आसपास वाले हैं वो लोग, वो लोग का तो रिएक्शन कुछ अलग ही रहा होगा।
हम्म, हम्म। वो तो मतलब सबसे मतलब गांव में एक चीज़ ये होता है कि लोग जो जलते हैं या जो भी मतलब अपोजिट साइड के लोग हैं वही घर पे यही शिकायत होगा कि फलाने तो लड़का क्या करत है। तब घर वाले भी घबराते हैं, जब तक भाई कुछ नहीं रिस्पांस मिलेगा तो घर वाले बोलेंगे कि अरे यार आ, किसी के लड़के डॉक्टर, इंजीनियर, कोई पुलिस, कोई आर्मी में हो रहा है, तुम ये सब क्या कर रहे हो। लेकिन ठीक है, समझाते हैं कि अपना घर वालों का सपोर्ट है, भाई का सपोर्ट है, अब सब सही चल रहा है, एकदम मस्त फर्स्ट क्लास।
अच्छा, वो शुरुआत किस शायरी से हुई, कौन सी आपकी शायरी जो बहुत ज़्यादा चली शुरुआत में?
शुरुआत में एक शायरी हमारी चली थी, अरे गाड़ी में गाड़ी होखे त राजधानी जैसन, अरे गाड़ी में गाड़ी होखे त राजधानी जैसन, आ बिहारी होखला के का फायदा जब खून बहे ना पानी जैसन। अरे हमार कहनिए सब करे कहनिया से अलग बा हो, हमके पसंद है हमार पाली दुबे, लेकिन हमरे माई के पतो चाही काजल राघवानी जैसन।
अच्छा, आप अक्सर देखा गया है कि अब एल्बम करते हैं तमाम तरीके से, लेकिन घर पे भी अपने पिताजी के और अपने अ, मम्मी के साथ भी अ, रील्स कर देते हैं, बना देते हैं, हैं?
बहुत अच्छा लगता है हमें, मतलब हमें बस ऐसा लगता है कि मतलब घर से हमें इतना सपोर्ट मिला है और अपने भाई लोग, अपने जो अभी फ़िलहाल में हमारे अभिराम भैया, आईडीआर भैया, अजय भैया और हमारा सोनू भाई, धर्मेंद्र भाई, मतलब अपने ग्रुप के जितने लोग हैं, इनसे हमें इतना सपोर्ट मिला है कि और कहीं सपोर्ट नहीं मिल सकता। और हमारे सबसे ज़्यादा मतलब इंडस्ट्री में कोई सपोर्ट करता है तो हमारे समर भैया हैं। अ, बहुत अच्छा लगता है, हमेशा सपोर्ट रहता है उन लोग का, अच्छा लगता है काम करने में बहुत ज़्यादा।
अच्छा, जब शुरुआत आपने किया था तो आपको लगा था कि मैं आप बड़े-बड़े स्टारों से मिलूंगा, वो दिन आएगा, ऐसा सोचा था कि नहीं?
वही तो हम सोच के काम किए थे। हम लगातार अगर आप अगर आपको 500 मीटर का रेस तय करना है, अगर आप 50 मीटर पे आज थक गए तो डेली दौड़िए, तीन महीने तक लगातार दौड़िए, एक दिन तो पचास पाँच सौ मीटर पार ही कर जाएंगे। हाँ, तो वही आज एक शायरी दो शायरी, अभी तो कम है, इधर लगातार गाना है तो एक एक शायरी दो दो शायरी डाल, नहीं तो जब टिकटॉक था तो रात भर में तीस शायरी लिखते थे, दिन भर में सब डाल के ख़त्म।
अच्छा अच्छा, आप खुद ही शायरी लिखते भी हैं, मतलब खुद लिखना और खुद करना।
सब कुछ। हाँ।
और खुद बनाना, खुद सर, सारा कुछ करना, इतना ज़्यादा मेहनत, कहाँ से ये सब प्रेरणा मिली है?
मेहनत हमें नहीं लगता है, क्योंकि देखिए अब अपना काम है तो इसमें मेहनत नहीं लगता, अपने को मज़ा आता है। हाँ, जब काम अपना बंद रहेगा तो दिमाग बंद हो जाता है। अपना काम अब एक दिन में हम लगातार पाँच दिन शूटिंग करेंगे, हमको हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही शूटिंग बंद रहेगा तो चुपचाप सोएंगे, जैसे लगेगा कुछ खो गया है। अपना ये सब काम में हमें नहीं लगता है कि मेहनत है, बस जितना काम करें बस हाँ रिस्पॉन्स मिले मज़ा आएगा, पब्लिक का प्यार मिल रहा है, अच्छा लग रहा है सब कुछ एकदम। अभी फ़िलहाल में मेरा आठ लाख सब्सक्राइबर होने वाला है, तो बहुत अच्छा चल रहा है मेरा है। अभी मेरे भाई का चैनल खुला है रागनी फिल्म्स, उस पर भी हम लोग एक गाना दवैया और एक राजपूत का छोरा, जिसमें हमारे शुभम भैया ने, हम शुभम भैया मिल के काम किए हैं, जिसको हमारे शिवाशंकर भाई ने लिखा है और शिवम भाई ने, तो बहुत अच्छा लग रहा है, सब कुछ तगड़ा चल रहा है एकदम। अभी बहुत अच्छा अच्छा गाना हमारे शिवम भाई के साथ, धर्मेंद्र गोस्वामी जी के साथ आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, मज़ा आएगा। अभी बहुत सारे मतलब इस बार लगन में और छठ तो इस बार बहुत तगड़ा आ रहा है अपना छठ वाला गाना। हाँ, हम और शिवम भाई बहुत अच्छा लग रहा है, और रागनी फिल्म पे भी छठ वाला गाना आ रहा है, मज़ा आ रहा है।
तो तमाम जो गीत आप तुरंत शायरी बना देते हैं, आज भी आपने ही लिखते हैं, आज भी जो भी शायरियाँ वो एल्बम में बताई जाती हैं आप खुद ही लिखते हैं। अभी कोई लेटेस्ट में लिखे हैं कि नहीं?
अभी फ़िलहाल में बहुत सारा है, अभी हम क्या बताएं, छ छठ वाला अभी फ़िलहाल में रिलीज किए हैं, लेकिन उसको याद नहीं, लेकिन और हम शायरी सुना दे रहे हैं आपको।
आ, कोई अभी छठ दिवाली आ रही है उसके लिए सुनाइए।
हाँ। नहीं नहीं, दिवाली नहीं, एक ऐसे था कि अरे दिल टूट जाला त सहारा शराब हो जाला, अरे दिल टूट जाला त सहारा शराब हो जाला, और तू हमसे रूठ गई लऊ ई सोच सोच के हमार मथवे खराब हो जाला, और तो के एहसास होके चाहे ना एहसास होके करे जा, तो के कोनो जब जब छुएला त सरवा हमार तबीयत खराब हो जाला।
<laughs> देखिए ये ये जो जो इनके जो शायरी है ना वो ज़्यादातर युवाओं में बड़ा क्रेज है। ये जो अरे अरे करके जो इनका जो शब्द निकलता है वो एकदम अलग ही पहचान बनाता है इनके लिए।
कि भाई आप देखिए, आप लोग अगर किसी भी लाइन में आप अगर इंस्टाग्राम पे डांस वीडियो डाल रहे हो या खुद की वॉइस, बस ये मत घबराइए कि मेरा दो व्यू जा रहा है, आप लगातार डालिए, दो दो महीने लगातार डालिए, आज दो व्यू गया, किसी में चार, किसी में पाँच, कोई कोई रात भर में चालीस हज़ार चला गया, चालीस मिलियन भी जा सकता है, लेकिन कब जाएगा? आप जब डालेंगे तब जाएगा। अब जैसे भैया हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं, अभी लगातार इन्होंने पचास इंटरव्यू लिया होगा, कोई पाँच सौ गया होगा, कोई पचास गया होगा, कोई पचास मिलियन भी जा सकता है। ये हमारा ले रहे हैं, जैसे पचास व्यू भी जा सकता है, पता चले कि रात भर में डालें सुबह पाँच लाख भी जा सकता है, लेकिन जाएगा कब? आप जब किसी काम में रेगुलर रहेंगे तब।
अच्छा, आप तमाम जो शायरियाँ गाते हैं उस तमाम सैड सॉन्ग से सैड सैड शायरी रहती है आपकी, तो सैड क्या कहीं दिल उल टूटा है क्या?
हम्म। नहीं, दिल नहीं टूटेगा। हमारा क्या है कि देखिए, अब जैसे हम मान लीजिए सिंगर हैं, तो कि जैसे खेसारी भैया सिंगर हैं, तो वो सोचेंगे कि सैड सॉन्ग भी गाओ, होली भी गाओ, लोगों को कुछ फनी सॉन्ग भी गाओ। अब किसी का मूड अपसेट है तो वो फनी सॉन्ग सुनेंगे तो अच्छा लगेगा, अब किसी का दिल टूटा है तो उसको सैड सॉन्ग भी चाहिए स्टेटस लगाने, तो चलता है सब कुछ एकदम।
तो लेकिन लेकिन सबसे ज़्यादा तो सैड सैड आपका आता है सैड शायरी।
अब लोग देखिए, हम बोलते हैं कि भाई देखिए आपको जैसा शायरी चाहिए आप कमेंट में <laughs> डालिए, वैसा हम शायरी बनाएंगे, बनाते हैं, सबका रिस्पांस मिलता है, अच्छा लगता है, सब जा रहे हैं, अच्छा मतलब ज़बरदस्त चल रहा है एकदम। भाई लोग का प्यार आशीर्वाद से और अपने ग्रुप के, अपने घर वालों के प्यार से ही आज मैंने अपने चैनल पे आठ लाख सब्सक्राइबर किए हैं, तो बहुत मतलब बड़ी बात है मेरे लिए और मेरे जनता का प्यार आशीर्वाद है। लव you.
तो अभी कितना शायरी लिख दिए होंगे लगभग?
अरे याद ही नहीं, कम से कम दो तीन हज़ार तो हो ही गया होगा।
दो तीन हजार शायरियाँ देखो। और शुरुआत कितने से, मतलब कितना साल पहले किए थे आप?
अरे लगभग यही डेढ़ साल।
डेढ़ साल में इन्होंने कई हजार शायरियाँ लिख दी हैं और गा दी हैं। तमाम सारे एल्बम भी आए होंगे और आते रहते हैं। इनके चैनल पर आप देखेंगे आठ साढ़े आठ लाख सब्सक्राइबर हैं और बढ़ते ही जा रहे हैं निरंतर, और लोग बहुत प्यार देते हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि इनकी जो सैड शायरियाँ हैं वो स्टेटस में आपको देखेंगे तो अगर आप फेसबुक यूज करते होंगे तो कम से कम उसमें सत्तर परसेंट आपको इनकी शायरी ज़रूर मिलेगी, है ना?
एकदम एकदम। तो भाई लोग का प्यार आशीर्वाद है, ऐसे ही आप लोग प्यार बनाए रखिए, क्योंकि इस बार अभी हम लोग फिलहाल में लगभग दस पंद्रह गाने हम लोग रेडी करके रख चुके हैं, बहुत ही तगड़ा तगड़ा अपने चैनल के लिए, रागिनी फिल्म्स पे, और हमारा शिवम भाई का चैनल है शिवम यादव ऑफिशियल, मतलब बहुत लगातार गाने आ रहे हैं लगातार, मतलब महीने में तो मान के चलिए अभी नॉर्मल चार पाँच गाने आ रहे हैं, लेकिन अब लगभग पाँच से सात दिन बाद ये छठ बाद महीने में कम से कम दस पंद्रह गाने आएंगे लगातार।
अच्छा ankit agrawal जी, अब अगर हम आप पर्सनली बात करें तो शादी विवाह का कब बन रहा है?
अभी शादी ब्याह अभी तो खुदे लड़का हैं, अभी हमारी उम्र इक्कीस साल है, इक्कीस साल।
हैं? अच्छा
हाँ, तो अभी कहाँ से शादी ब्याह।
अच्छा, पढ़ाई लिखाई आपकी?
पढ़ाई लिखाई बीए वही थर्ड ईयर चल रहा है।
अच्छा, बीए थर्ड ईयर अभी चल रहा है और पढ़ाई के साथ साथ ये भी कर रहे हैं।
हाँ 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 एकदम। ये तो हमारा अभी शायरी, अभी बैठे हम शायरी बना देंगे, शायरी के लिए टाइम थोड़ा निकालना है हमें, तुरंत शायरी बनेगा उसमें।
हाँ। अच्छा, परिवार में कोई ऐसा था क्या, कोई कोई क, मतलब इस लाइन में ऐसा कोई गीत संगीत से जुड़ा हुआ कि मतलब वो रहता है ना कि खून में आ जाता है, तो कोई कुछ था क्या आपके परिवार में?
नहीं, परिवार में नहीं ऐसा कुछ था, लेकिन हम मतलब बचपन से ही इतना फिल्म हिंदी का हमें बिल्कुल भी शौक नहीं। हम भोजपुरी देखते थे, इसमें सोचते थे कि बस कैसे भी हमें इसमें जाना है, चाहे भले ही भोजपुरी लाइन में जाके हम कैमरा ही क्यों ना चलाएं, लेकिन हमें भोजपुरी इंडस्ट्री में जाना है। लेकिन एक लेंथ लाइन मिलता गया लगातार। आ, सब पहले हम सोचते थे कि यार सब लोग हिंदी शायरी बना रहे हैं, तो जैसे भोजपुरी गाना चल रहा है तो सोचे कि यार हम चलो एक बार भोजपुरी शायरी बना के डालते हैं। तो टिकटॉक था, तो टिक पर टिकटॉक पे हम पहली बार भोजपुरी शायरी डाले थे, तो मेरे मतलब जैसे हम पहले डांस वीडियो डालते थे तो दो सौ तीन सौ लाइक जाता था। पहली बार हम अपने वॉइस में शायरी बनाए तो एक रात में पाँच सौ लाइक गया मेरे आवाज़ पे, तो हमें लगा अरे यार अच्छा चल रहा है, चलो यही डालें। फिर एक, फिर उसमें रात में एक डालें तो वो एक दिन में एक ही रात में पाँच, पाँच लाख लाइक चला गया उस पर, लगभग पंद्रह मिलियन व्यू। उसके बाद कंटिन्यू कर दिया एकदम, फिर मज़ा आ रहा है लगातार।
मतलब अब लग गया कि अब ऐसे ही लोग हमें पसंद करेंगे।
हाँ ऐसे ही फिर उसके बाद चल रहा है।
उसके बाद से आज तक कंटिन्यू किए हुए हैं और चलते रहते हैं ऐसे ही। अंकित भाई एक और शायरी के साथ बस।
सैड शायरी सुना दे रहे हैं।
हाँ, एकदम सैड ही, क्योंकि सैड ही लोग पसंद करते हैं।
अरे दिल में रख लू हमरा के अब डीपी में अपने सैया के, अरे दिल में रख लू हमरा के अब डीपी में अपने सैया के, करेजा बेवफा तोके कहीं की समैया के।
वाह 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 <laughs> क्या बात है। सैड सॉन्ग, सैड शायरियाँ इनकी बहुत चलती हैं। और जब गीतों, जब गीत, जब कोई एल्बम रहता है और एल्बम में जब गाने रहते हैं और बीच-बीच में जब इनकी शायरियाँ बजती हैं तो एकदम तालियाँ चलती रहती हैं। और अ, अक्सर देखा गया है कि जब, अ, जब शादी विवाह होता है तो डीजे में इनकी शायरी बजते हुए आपको सुन जाएगी। किसी गल, गली मोहल्ले में आप जाइएगा तो ज़रूर सुनने को मिलेगा। और पहली बार आज हमसे मिल रहे हैं और इनका इंटरव्यू हम कर रहे हैं। और कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बस इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत जुड़ने के लिए हमसे बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
जय हो, नमस्कार। तो भाई लोग एकदम ऐसे ही भैया के चैनल के प्यार दा और तुम्हार भाई का बिन बढ़िया बढ़िया गाना होता तो लव you, ऐसे ही अपन प्यार आशीर्वाद बनौले रहा लोग। जय हो।
तो चलिए दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो के साथ हम जल्द उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।